Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो जैसे कि आप जानते हैं, हम B M S second year के एक सब्जेक्ट द्रव्य गुण की, उसमें जो प्लांट्स दे रखे हैं उसकी हमने सीरीज़ स्टार्ट करी है। तो हम पहला प्लांट जो अगरू था वो हम पढ़ चुके हैं इससे पहले। अब हम नेक्स्ट प्लांट की तरफ बढ़ते हैं जो है हमारा Agnimantha. तो देखिए कुछ इस तरीके से देखने में ये मिलता है हमको Agnimantha. अब आगे बढ़ते हैं, इसका जनरल इंट्रोडक्शन देखते हैं। Agnimantha एक औषधीय वृक्ष है, यह हमको यहाँ पर पढ़ने के लिए आप पढ़ सकते हैं। नोट्स भी प्रोवाइड होते जा रहे हैं साथ साथ में, आप चाहें तो उसका नोट्स बना के उतार भी सकते हैं। बाकी आप नॉलेज के लिए हम थोड़ा बढ़ाने के लिए इसमें कुछ चीज़ें ऐड भी करी गई हैं। तो देखते हैं आगे कैसे है। Agnimantha के बारे में बताया गया ये एक औषधीय वृक्ष है। अब Agnimantha ये जो है दो शब्दों से मिलकर बना है, अग्नि प्लस मंथ, ये ऐसा होता है, ठीक है। अब इसमें हम देखते हैं अग्नि का अर्थ क्या होता है, अग्नि मतलब फायर, और मंथ का मतलब होता है मथना। तो इसमें बताया गया है प्राचीन काल में ये जो Agnimantha नाम की लकड़ी थी, वृक्ष है, इसकी लकड़ी को आपस में रगड़ने से क्या होता था, अग्नि की उत्पत्ति होती थी, मतलब आग की उत्पत्ति होती थी। इसका नाम इसलिए इसको Agnimantha कहा गया था। इसको आचार्यों ने दस मूल समूह में रखा गया है। अब आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में और जानते हैं। ये हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि पूछा जाता है, Botanical Name, Family और Rasa panchaka वगैरह, ये जो क्वेश्चंस बनते हैं हमारे एग्जाम्स में, उसकी तरफ बढ़ते हैं। अब आते हैं Botanical Name में। तो Agnimantha जो होता है, ऐसा है कि Agnimantha जो है दो तीन जड़ी बूटियाँ Agnimantha के नाम से अलग अलग प्रसिद्ध हैं, तो उनके बारे में हम डिस्क्राइब करते हैं। जो दो तीन जड़ी बूटियाँ अलग अलग बताई गई हैं उसमें से पहला जो बताया गया है उसका नाम है क्लीरोडेंड्रम फ्लोमाइडिस, ठीक है। इसको और क्या बोलते हैं, क्लीरोडेंड्रस मल्टीफोरम भी बोलते हैं। और दूसरी जो बताई गई है Premna mucronata, Premna corymbosa, Premna integrifolia, ये इसके Botanical Name बताए गए हैं। Family जो होती है वर्बिनेसी बताई गई है। अब आगे बढ़ते हैं, अब इसके नाम और पर्यायों के बारे में बात करते हैं। विभिन्न भाषाओं में नाम बताए गए हैं। हिंदी में इसको टेकर कहते हैं, अरनी कहते हैं, अगथू कहते हैं और गनियारी कहते हैं। संस्कृत पर्यायवाची पूछते हैं। संस्कृत पर्यायवाची जो होते हैं ये इंपॉर्टेंट होता है, ये दो नंबर में क्वेश्चंस बन सकते हैं, हमारे एग्जाम्स में आते हैं। तो संस्कृत पर्यायवाची क्या बताया है, अरणी बताया है, जयमती, गणकारिका, जया, तरकारी, वाथग्नि, वैजंतिका, श्रीपर्णी और नादोई, ये इसके संस्कृत में पर्याय बताए गए हैं। अब देखते हैं कि इन पर्यायों का अर्थ क्या होता है। देखिए अब क्या इसमें बताया है, Agnimantha जो बोला गया उसकी परिभाषा बताई गई है कि Agnimantha इसको क्या कहा गया है। तो इसकी लकड़ी को आपस में रगड़ने से आग उत्पन्न होने के कारण इसे हम Agnimantha कहते हैं, ठीक है। सेकंड चीज़ बताई गई है, सेकंड चीज़ में श्रीपर्णी का दिया है। श्रीपर्णी से क्यों कहा जाता है, क्योंकि इसके पत्ते जो होते हैं बहुत अधिक सुंदर होते हैं, इसलिए इसको हम श्रीपर्णी कहते हैं।
तीसरी चीज़ पे आते हैं तो तीसरा इसका बताया तरकारी बताया गया। तरकारी क्यों बताया गया है? इसके गुण अधिकार, जिसके गुण होते हैं, गुणाधिकार होते हैं, वो लोगों के बीच में अच्छी राय को लाते हैं, इसलिए इसको तरकारी कहा गया है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। ये जो होता है नदी के पास उत्पन्न होने के कारण नदीजा या नदेई के नाम से जाना जाता है। कई जगह पे बोलते हैं नदीजा या नदेई पौधा है ये, तो हम क्या पहचानते हैं, नदी के पास उत्पन्न होने के कारण इसको नदीजा या नदेई कहा जाता है। तो अगर आपको कहीं को सुनने को मिले कि नदीजा का प्लांट है या नदेई का प्लांट है, तो आप समझ जाइएगा कि ये Agnimantha की बात हो रही है। ठीक है, इसकी गंध के कारण इसको पत्रगंधी भी कहते हैं। इसके पत्र जो होते हैं, लीव्स होती हैं, उनमें से बहुत अच्छी स्मेल आती है। स्मेल आने के कारण जो होते हैं इसको हम पत्रगंधी कहते हैं। इसमें से स्मेल आती है, लीव्स में से स्मेल आती है, इसलिए इसको हम पत्रगंधी कहते हैं। अब आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ बताया गया यह कई विकारों को दूर करने, कई सारे विकार जो होते हैं अलग अलग डिसीज़ में काम आता है, तो इसलिए ये क्या होता है, विकारों पे जय पाता है। विकारों पे जय आने के बाद इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, जया कहते हैं। ठीक है, कई सारे अलग अलग विकार, अलग अलग रोगों पे जय पाने के कारण, मतलब उसको जीतने के कारण इसको जया कहा जाता है। ठीक है, अब हम आगे बढ़ते हैं। यह शोथ, पांडु जैसे अनेक विकारों को दूर करने वाला होता है। और ये क्या बताया गया, कहाँ उत्पन्न होने वाला होता है, ये हमने पहले पढ़ा है, इसलिए इसको नदे या नदोई भी कहा जाता है। तो कहाँ पैदा होता है ये, नदी के पास उत्पन्न होने के कारण इसको नदे या नदोई कहा जाता है। ठीक है, अब आते हैं शास्त्रीय वर्गीकरण के अनुसार कि हमारे आचार्य ने इसको कहाँ पर रखा गया है, कौन से गण में रखा है, ये देखते हैं। तो शास्त्रीय वर्गीकरण देखते हैं, आचार्य Charak ने इसको शोथहर और शीत प्रशमन के अंदर रखा है। बाकी इसको तैल वस्ती में देने का अनुसंधान बता रखा है, तो इसको अनुवासन संयोग में बनाया जाता है। ठीक है, अनुवासन वस्ती देते हैं तो इसमें यूज़ करा जाता है इसको। आचार्य वाग्भट ने इसको विराटवादी गण में रखा गया है, वरुणादि गण में रखा है। Sushrut ने इसको विराटवादी में, वरुणादि में और वत्संगना में रखा है। ठीक है, अब इसमें हम आगे देखते हैं इसका केमिकल कॉन्स्टिट्यूशन क्या होता है। तो केमिकल कॉन्स्टिट्यूशन में इसमें आप जो भी याद करना चाहें, जो आपको याद रह सके वो आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, जैसे एपिजेनिम, ये एक इजी नाम है, ये आप याद कर सकते हैं। हिस्पुडिलम याद हो सकता है, सिरोल्डियम याद हो सकता है आपका, या सिरोलिक एसिड होता है, ये याद कर सकते हैं आप, इजीली आपको याद हो जाएंगे। जो नाम आपको ईजिली याद रह सकें वो आप याद करें, क्योंकि एग्जाम्स में लिखना भी पड़ता है कई बार। ल्यूटियोल हो गया जैसे कि ये आप याद करते हैं, ब्यूटिलिन आपको याद रह सकता है, प्रेमिनाइन, ये कुछ नाम ऐसे हैं जो मैं आपको बता दे रहा हूँ, ये ईजिली याद कर सकते हैं, इसलिए आप इनको याद कर सकते हैं। ठीक है, प्रेमिनॉल ये नाम होगा, ये इसका केमिकल कंस्टिट्यूशन है, ये जो होते हैं इसके अंदर पाए जाते हैं। ठीक, अब आते हैं इसकी मॉर्फोलॉजी में, मतलब ये पेड़ दिखने में आपको कैसा होता है, इसकी आकृति के बारे में देखते हैं कि इसकी आकृति किस तरीके की है। ठीक है, तो जैसे कि बताया गया है, ये जो होती है एक बड़ी झाड़ी के आकार का होता है, ठीक। ये कोई बहुत बड़ा पेड़ नहीं होता है, ऐसे अगरू की तरह हम देखते हैं, पीपल की तरह ऐसा कोई पेड़ नहीं होता है। ये एक झाड़ी होती है या छोटी ईख की तरह दिखने में होता है। ऐसे ईख होती है ना कई सारी, खेत में ईख लगी होती है तो उसके झाड़ झाड़ होता है, तो उस तरीके से देखने में हमको दिखता है, ठीक है। इसकी कई शाखाएं होती हैं, ठीक है, और तना जो होता है वो छोटा होता है। पत्तियाँ दीर्घ एवं लंबी होती हैं। पत्ती का रंग ऊपर से हरा और नीचे से हल्का हरा, मतलब अगर आप देखेंगे इसकी लीफ को, तो इसकी लीफ अगर हम इस तरीके से देखते हैं तो इसकी लीफ जो है, अगर हम ये अपर साइड है इसकी, तो ये अपर साइड जो होगी ये डार्क ग्रीन कलर की होगी, ठीक है। और इसको ही हम जब अपोजिट करके बैक साइड से देखेंगे तो वो कैसी होगी, वो लाइट ग्रीन कलर की होगी, ठीक है। ये हमको याद रखना है। अगर पेड़ देखिए तो हम इससे इसको पहचान भी सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, इसके फूलों के बारे में बताते हैं। फूल सफ़ेद, हरे सफ़ेद रंग के होते हैं, गुच्छों में व्यवस्थित होते हैं, ठीक है। एक गुच्छों में होते हैं, इसके फूल बहुत सारे होते हैं छोटे छोटे और एक गुच्छे में होते हैं, ठीक। अब देखते हैं कि इसकी आकृति कैसी होती है पेड़ की। एक बार हमने पढ़ लिया, उसके बारे में देख भी लें कैसा होता है। तो देखिए यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है, ये एकदम ये झाड़ी की तरह निकले हुए हैं, इधर उधर को देख सकते हैं आप, ठीक है। इसकी ये लीव्स देखने को मिल रही हैं आपके लिए, ठीक। आगे बढ़ते हैं। Agnimantha के फल के आकार में लगभग पाँच मिलीमीटर चौड़ा। अब Agnimantha के हम फल के बारे में बात करें, इसका फल कैसा होता है उसके बारे में हम बात करते हैं। तो इसका फल जो होता है लगभग पाँच मिलीमीटर चौड़ा होता है, आकार में मूंगफली के समान होता है, लगभग गोल आकार। मतलब किसकी तरह होता है, अब यहाँ क्या क्या याद रख सकते हैं हम कि किसकी तरह होता है, मूंगफली की तरह इसका फल होता है, ठीक है। पाँच मिलीमीटर चौड़ा होता है और आकार में कैसा होता है, मूंगफली के समान गोल होता है, ठीक। तो आगे बढ़ते हैं, देखते हैं कि फल कैसा दिख रहा है इसका, ठीक है। एक बार फल देखने से पहले एक बार हम इसकी लीव्स के बारे में देख लेते हैं और पुष्प के बारे में देख लेते हैं। देखिए लीव्स जैसे बताई गई थी, जिस तरीके से बताई हैं लीफ वैसी ही हैं, डार्क ग्रीन कलर की हैं। नीचे से आप देखेंगे तो ये लाइट ग्रीन कलर की आपको देखने के लिए मिलेंगी, ठीक है। ये देखिए ये आपको कलर मिल रहा है, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं डार्क ग्रीन और लाइट ग्रीन कलर डिफ्रेंशिएट हो रहा है, ठीक। अब आगे देखते हैं इसके पुष्पों के बारे में। तो पुष्प के बारे में जैसे बताया गया था कि पुष्प जो होते हैं गुच्छे में देखने के लिए मिलते हैं, तो वैसे ही देखिए आप गुच्छे में देखने के लिए मिल रहे हैं, कई सारे एक जगह पर ही फूल लगे हुए हैं, एक ही टहनी पर कई सारे फूल लगे हैं। और ये पीछे बताया गया था पीले सफ़ेद रंग के आपको देखने को मिलते हैं, तो पीले सफ़ेद हल्का हरापन लिए हुए ये फूल होते हैं, ये बीच में हरापन है देखिए, ठीक है, ये देखने के लिए मिल रहा है। अब आते हैं इसके फल के बारे में। तो फल भी देखते हैं एक बार कैसा होता है देखने में। तो ये देखिए इसके फल जो होते हैं गुच्छे में लगते हैं, बहुत सारे हैं लगे हुए हैं, गुच्छों में लगे हुए हैं। एक तो ब्लैकिश कलर के हैं, ग्रीन, ये जब पकता नहीं है तो ये ग्रीन कलर का होता है, पकने के बाद ये ब्लैक कलर का हो जाता है, ठीक। अब इसका साइज़ के बारे में हम देखते हैं, जैसे ये बताया है तो ये कितना होता है, पाँच मिलीमीटर इसका साइज़ बताया गया। और हमको देखने में पता चल रहा है कि ये किसकी तरह है, मूंगफली की तरह, ठीक है। कैसा है ये, मूंगफली की तरह इसका आकार बताया गया है, ठीक है।
तो ये हम यहाँ पर ऐसे याद रख सकते हैं, ये मूंगफली की तरह इसका आकार बताया गया है, ठीक है। हम आज देखते हैं, ये हमने इसके फलों के बारे में पढ़ लिया। हम देखते हैं इसके बीज के बारे में पढ़ते हैं। तो इसको बीज का बीज किस प्रकार का बताया गया है, इसका बीज जो बताया गया है पकने पर चमकीले हरे और जब पक जाता है पूर्ण रूप से तो वो काले रंग का हो जाता है, ठीक है। जब मतलब पहले स्टार्टिंग में कैसा होता है इसका बीज हम देखते हैं तो ग्रीन कलर का होता है और पकने के बाद वो कैसा हो जाता है, ब्लैक कलर का हो जाता है। तो इसकी एक बार एक फ़ोटो देख लेते हैं कि बीज हमारे कैसे दिखते हैं। तो ये देखिए, ये हमारे इसके बीज देखने को मिल रहे हैं, ये डार्क कलर के, ब्लैक कलर के आपको काले रंग के बीज देखने के लिए मिल रहे हैं। तो ये है, ठीक है। अब हम और आगे बढ़ते हैं। अब इसमें देखते हैं कि हमने ये तो सारा पढ़ लिया, ठीक। अब ये देखते हैं इसकी खेती के बारे में जानते हैं, इसकी खेती कैसे होती है। तो इसकी खेती जो होती है, या तो बीज बो के खेती करी जाती है, ठीक है, या तो बीज बो के की जाती है, या फिर इसकी खेती कलम लगा के करी जाती है, ठीक है। मतलब तना काट के उसको लगा दिया जाता है ज़मीन में, तो कलम से जो लगती है वो वाली खेती करी जाती है, उस तरीके से होता है ये। अब इसमें हम देखते हैं कि फूल आने और फलने का समय क्या होता है, मतलब इसमें फूल आने का समय और फल आने का समय क्या होता है, तो उसके बारे में देखते हैं हम आगे। इसमें फूल जो होते हैं वो वसंत से लेकर सर्दी के मौसम में आते हैं, ठीक है। फूल आने का समय हमको पता चल गया। वर्षी वस, इसमें फूल और फल आने का समय क्या होता है, वसंत से लेकर सर्दी, ठीक है, ये इसका फूल आने का समय होता है। अब आगे देखते हैं कि ये कहाँ पाए जाते हैं, इसके पाए जाने वाली इस वो देखते हैं कहाँ कहाँ भारत में पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है। पूरे भारत विश्व रूप में दक्षिण भारत, केरल, दक्षिण भारत, तमिलनाडु, अन्य तटीय क्षेत्रों में या पश्चिमी तट पे ये पाए जाते हैं, ठीक है। तो साउथ साइड में ये बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। तो अब इसमें देखते हैं, देखिए ये बताया गया है, ये देखने को आपको मिल रहा है कि कहाँ कहाँ पर है ये। तो ये सारा जितना भी एरिया आपको देखने के लिए मिल रहा है, ये सारा साउथ इंडिया का यहाँ पर ये सारी इस रेंज में पाया जाता है ये ज़्यादातर, ठीक है। अब आते हैं इसकी किस्म या इसके टाइप्स के ऊपर, ठीक है। कितनी मतलब कितने टाइप्स के बताए गए हैं। जैसे हमने ऊपर पढ़ा था कि Agnimantha को कई अलग अलग पेड़ों के लिए ये नाम जो होता है प्रयोग किया जाता है, तो उस तरीके से देखते हैं शास्त्र में कैसे बताया गया है। तो धन्वंतरी निघंटु ने इसको Agnimantha, नदेई और क्षुद्र Agnimantha के नाम से डाला है। मतलब Agnimantha को तरकारी बोला है और क्षुद्र Agnimantha को अर्णिका बोला है, ठीक है। ये दो तीन बताए हैं हमारे धन्वंतरी निघंटु ने। अब आगे देखते हैं, राज निघंटु ने Agnimantha, ठीक है, दो बताए हैं इन्होंने, एक बताया है Agnimantha और दूसरा बताया है क्षुद्र Agnimantha, ठीक है, जिसका नाम ऊपर पढ़ चुके हैं। यह हमारा Premna integrifolia होता है, क्लोरिडम होता है ये, ये तो हम ऊपर पढ़ चुके हैं। अब आते हैं इसके ऊपर विवाद। ये कुछ जगह पर क्या है, अब एक पेड़ एक नाम से जाना जाएगा, अलग अलग नाम से तो जाना नहीं जाएगा, तो यहाँ पर कुछ विवाद भी करे गए हैं, ठीक है। तो Sushrut ने Agnimantha और तरकारी का अलग अलग उल्लेख किया है। इन्होंने क्या किया है, जैसे यहाँ पर हम देख रहे हैं तो एक ही नाम से Agnimantha के नाम से ही सब चलता चला आ रहा है, लेकिन Sushrut ने क्या करा है, इसको दो अलग अलग प्लांट्स बताए, एक Agnimantha और दूसरा तरकारी बताया है, ठीक। अब हम आगे देखते हैं। तो अगर हमारे पास जैसे सब्स्टिट्यूट की बारी आती है, कुछ प्लांट्स जो हो रहे हैं लुप्त होते जा रहे हैं समय के अनुसार, वो हमें नहीं मिलते हैं, तो वैसी सब्स्टिट्यूट अगर ये भी प्लांट आगे आगे लुप्त हो जाता है Agnimantha का, तो उसकी जगह हम उसकी एक और ब्रीड है जो उसको यूज़ कर सकते हैं, वो होती है Premna मुक्रोनाटा, ठीक है। ये उसका विकल्प है, उसकी जगह हम यूज़ कर सकते हैं। अब आते हैं औषधीय गुण गुण के ऊपर। तो औषधीय गुण में Agnimantha औषधीय गुण बता रहे हैं यहाँ पर। रस कैसा होता है देखिए, तिक्त, कटु, कसाय, मधुर, ठीक। तो यहाँ पर आपको देखने मिल रहा है वात और कफ को कहीं ना कहीं ये इनहेंस करने वाले गुण देखने के मिल रहे हैं, ठीक है। ये गुण में देखते हैं इसके, तो लघु और रूक्ष, तो ये भी वात के गुण आपको देखने के मिल रहे हैं। विपाक, ये कटु, ये भी आपको वात का देखने के मिल रहा है। वीर में ये उष्ण गर्म, ठीक है, उष्ण होते हैं। यहाँ पर हमको इसका पित्त का नेचर देखने के मिल गया। वीर कैसा है इसका, उष्ण होता है, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं इसके बारे में और देखते हैं हम। तो हमें यहाँ पर हम देखते हैं तो यहाँ पर हमें वात पित्त कफ तीनों को उसमें देखने को मिल रहा है, कहीं ना कहीं यूज़ हो रहा है। तो त्रिदोष पर प्रभाव से किस तरीके से होता है, वात और कफ को संतुलित रखता है। तो हमने ऊपर देखा कि वात और कफ दोनों के गुण मिल रहे थे, ठीक है। तो ये वात और कफ दोनों को संतुलित रखता है, यहाँ पर हम देख सकते हैं। अब बढ़ते हैं आगे, तो इसके बारे में देखते हैं कि इसका प्रयुक्त भाग कौन सा पार्ट जो है इसका यूज़ किया जाता है, उसके बारे में जानते हैं। तो प्रयुक्त भाग और इसका खुराक, मतलब इसकी डोज कितनी हम दे सकते हैं, उसके बारे में हम देखते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी तो प्रयुक्त भाग में हम देखते हैं जड़ की छाल, जो इसकी रूट्स होती हैं, मतलब जो रूट्स हैं उन रूट्स की हम क्या यूज़ करते हैं, बाक यूज़ करते हैं ऊपर की, ठीक है। तो हम इसकी रूट की बाक और इसकी पत्ती लीव्स यूज़ करते हैं, ठीक। अब हम देखते हैं इसकी खुराक, इसकी जो डोज है वो कैसे तरीके से चलती है। तो डोज में देखते हैं चूर्ण की खुराक जो होती है एक से तीन ग्राम बताई गई है। चूर्ण देना तो एक से तीन ग्राम, स्वरस दस से बीस एम एल, क्वाथ पचास से सौ एम एल। ये यूज ये जो होती है ये लर्न करने की है, ये आप याद रखिए, ये आपको क्लिनिकल में भी आगे हेल्प करेगा, ठीक है। और एग्ज़ाम्स में भी ये पूछा जाता है कि इसकी डोज कितनी है, चूर्ण की डोज कितनी होती है इस प्लांट में, या स्वरस की डोज कितनी होती है। तो ये याद करने लायक है, ये आ भी सकता है, ये पूछा भी जाता है कई बार, ठीक है। अब देखते हैं ये कैसे कैसे यूज़फुल होता है, कौन कौन सी डिसीज़ में यूज़ करा जाता है। तो इसमें एक श्लोक है, उसमें से वर्ड निकाल के मैंने यहाँ पर रखे हैं, तो आप देख सकते हैं, ठीक है। पांडु जीत मतलब पांडु को जीतने वाला, तो यूज़फुल है एनीमिया, एनीमिया में यूज़ होता है, ठीक है। शोफ में या शफ्तू में यूज़ होता है, तो मतलब स्वेलिंग या इन्फ्लामेशन जहाँ पर भी होती है वहाँ पर हम इसको यूज़ करते हैं। Agnimantha, जहाँ पर भी डाइजेशन की प्रॉब्लम लोगों को हो रही होती है वहाँ पर हम इसको यूज़ करते हैं, ठीक।
और आम के केस में जहाँ भी डाइजेशन अनडाइजेशन हो रखा है या मेटाबॉलिज्म प्रॉपर नहीं हो रहा है तो वहाँ पर हम यूज़ करेंगे। विबंध कॉन्स्टिपेटेड पेशेंट्स में इसको यूज़ करा जाता है, ठीक। आज के टाइम पे बहुत कॉन्स्टिपेशन हो रहा है तो आप याद रखें कि मोस्ट ऑफ द मतलब कॉन्स्टिपेशन में भी इसको यूज़ करते हैं। अनिद्रा मतलब प्रॉपर डाइजेशन नहीं है, डाइजेशन को इम्प्रूव करने के लिए, डाइजेस्टिव सिस्टम के जितने भी ऑर्गन्स हैं उनको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए, ठीक है, अग्निदा इन सबको स्ट्रेंथ प्रोवाइड करने के लिए भी यूज़ करा जाता है। अंडू एनीमिया ये हम ऊपर पढ़ चुके हैं, दोबारा आया है शब्द तो मैंने दोबारा डाला है इसलिए। अर्श जो होता है हेमोराइड्स, ठीक है, पाइल्स में भी इसको हम यूज़ कर सकते हैं। ये आप याद रखिए, पाचन तंत्र जब सही रहेगा तो ऐसी बीमारी नहीं होंगी, ठीक है। आगे देखते हैं अधमान ब्लॉटिंग, पेट में से आवाज़ें आती हैं उनमें हम यूज़ कर सकते हैं। कफ में, कोल्ड में और अस्थमा में भी हम यूज़ कर सकते हैं। अस्थमा में हमने कल एक प्लांट पढ़ा था, उसके बारे में बहुत इंपॉर्टेंट था, अगरू। अगरू हमारा श्वास और गर्म में रखा गया था तो श्वास में बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। और यहाँ पर भी हमको देखने के लिए मिल रहा है कि ये Agnimantha जो है वो भी हमारा अस्थमा कोल्ड कफ में यूज़ करा जा रहा है, ठीक है। लेकिन अग्नि अगरू जो है वो ज़्यादा बेनिफिशियल है। अब आगे बढ़ते हैं, ये देखिए यहाँ पर इसको हम जो दूसरा हमने दो पढ़े थे, ठीक है, एक हमने Premna मुक्रोनाटा या फिर Premna integrifolia पढ़ा था और दूसरा हमने क्या पढ़ा था, क्लीरोडेंड्रम फ्रोमाइडिस, ठीक है। ये जो दो बताए थे तो उसमें से जो फर्स्ट वाला हमने पढ़ा था ये वो है। अब इसे हम किस में यूज़ करते हैं, डायबिटीज़ में या यूटीआई में। डायबिटीज़ और यूटीआई आज के टाइम पे वैसे ही बहुत हो रहा है, तो डायबिटीज़ और यूटीआई में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। इसका डिकोशन मतलब इसका क्वाथ जो होता है useful in strengthening the immunity after the fever treatment. अगर किसी को बुखार आके चुका है और वो बहुत ज़्यादा कमज़ोरी या फिर बहुत ज़्यादा ही वीक है तो उसमें हम उसकी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए इसका क्वाथ बना के पिला सकते हैं, ठीक है। अब इसका आयुर्वेदिक फार्माकोडायनेमिक्स देखते हैं, ठीक है, ये किस तरीके से काम करता है, क्या क्या है इसमें, या कहाँ कहाँ पर कैसे कैसे दोषों पर असर करता है, इस सब के बारे में पढ़ते हैं। तो देखिए, Agnimantha में मौजूद कड़वे, तीखे एवं कसैले स्वाद के कारण कफ दोष को होता है, ठीक है। ये किसको हरने वाला है, कफ दोष को हरने वाला है। कड़वे, तीखे और कसैले स्वाद के कारण ये कफ दोष को कम करता है, ठीक है। Agnimantha का गर्म वीर वात दोष को शांत करता है, मतलब यहाँ पर हमने ऊपर देख लिया कि ये कफ को कम कर रहा है, यहाँ पर हमने देख लिया वीर के कारण ये वात को कम कर रहा है। वात और वात कफ की वृद्धि से प्रभावित रोगों में Agnimantha की उपयोगिता है फायदेमंद, ठीक है। मतलब हम कहाँ कहाँ इसमें यूज़ कर सकते हैं, जहाँ भी हमको वात का रोग मिलेगा, ठीक है, और साथ साथ में वात कफ का रोग जहाँ भी ये देखने को मिलता है तो उसमें हम Agnimantha को यूज़ कर सकते हैं, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं इसमें, अब देखते हैं Charak संहिता में कुछ बताया गया। Charak संहिता में Agnimantha का उल्लेख शोथहर, मतलब शोथहर जहाँ भी स्वेलिंग है, इन्फ्लामेशन है, तो ये हम पहले भी देख चुके हैं, इन्फ्लामेशन में इसका यूज़ होता है। तो इन्फ्लामेशन या स्वेलिंग जहाँ भी है उसके रूप में, उसको कम करने के रूप में हम इन्फ्लामेटरी रिड्यूसिंग एजेंट के रूप में हम इसको यूज़ करते हैं, ठीक। आगे बढ़ते हैं, इस प्रकार कफ और वात के कारण होने वाली सूजन की स्थिति में काढ़ा तैयार किया जाता है एवं Agnimantha की छाल यहाँ पर बताई गई है एंटीबायोटिक को नियमित करने में मदद करती है। मतलब जो भी बीमारी हमारी इडियोपैथोजेनिक है, मतलब जो स्वेलिंग इडियोपैथिक जेनिक है, जिसके कोई कारण या फिर कुछ पता नहीं चल रहा है और स्वेलिंग वहाँ पर है, तो उसको कम करने के लिए वहाँ पर हम जो होते हैं इसका काढ़ा बनाकर दे सकते हैं, ठीक है। इडियोपैथोजेनिक जो भी है इसका कारण, ठीक है, अननोन कॉज वाले जो हैं उनमें हम इसको दे सकते हैं सूजन को कम करने के लिए। वात कफार व्याधि में भी दे सकते हैं, वात व्याधि में भी दे सकते हैं, त्रिदोष संतुलन भी कर रहा है यहाँ पर ये। इस तरह Agnimantha, अब यहाँ पर हमने देखा है कि पीछे ज्वर में हमने पढ़ा था तो वात ज्वर और वात कफज ज्वर में ये फायदेमंद होता है, ठीक है। वातज एनीमिया में भी ये कारगर होता है, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, इसके बारे में और पढ़ते हैं। तो देखिए और क्या देख रखा है इसमें। अब इसके आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशंस दे रखे हैं जो कि लिखने के लिए आते हैं कि इसमें ये ड्रग जो है कौन से कौन से फॉर्मुलेशन में पाया जाता है या इसके प्रॉपरली कोई फॉर्मुलेशंस हैं तो वो देखते हैं, ठीक है। तो पहला फॉर्मुलेशन जो हमको देखने को मिल रहा है यहाँ पर कौन सा है, महाराजा प्रश्नानी तेलम। ये तेल जो होता है ये तेल में इसमें पाया जाता है। अब ये तेल कहाँ का यूज़ करा जाता है, न्यूरेल्जिया के केस में, ठीक है, आर्थराइटिस में और मस्कुलर डिस्ट्रॉफी में। ये कहाँ पर ये हमें देखने को मिल रहा है, ये हमारी न्यूरेल्जिया, ठीक है, वात वाले सिस्टम, आर्थराइटिस, घुटने वगैरह में जो जाता है जोड़ों में, और मस्कुलर डिस्ट्रॉफी, इनमें ये यूज़ करा जाता है, ठीक। अब नेक्स्ट देखते हैं दूसरा कौन सा बताया है, नालिकेश्वरम, ठीक है, ये दूसरा सेकंड बताया गया है। ये किस में यूज़ करा जाता है, प्री मैच्योर इजैकुलेशन। आज के टाइम पे बहुत ज़्यादा केस है, अगर आपके उसमें कोई आता है या फ्रेंड बोलता है प्री मैच्योर प्री मैच्योर इजैकुलेशन की प्रॉब्लम हो रही है, तो आप उसको ये बोल सकते हैं कि ये सजेस्ट कर सकते हैं कि आप ये यूज़ करिए, बेनिफिशियल होगा आपके लिए, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं कौन सा बताया है, अजमांसा, अजामांस, ठीक है, अजामांस रसायनम बताया गया है। अजामांस का रसायन बताया गया, उसमें बताया गया है किसमें यूज़ कर सकते हैं, अजामांस रसायन के नाम से एक वो आता है, प्रोडक्ट आता है, उसको हम कैसे यूज़ करते हैं, पार्किंसन डिसीज में यूज़ कर सकते हैं, हेमीप्लीजिया में कर सकते हैं, पैराप्लीजिया में कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट महामास तैलम बताया गया, ये टिनिटस जो हमारी ईयर की प्रॉब्लम होती है, पैरालिसिस में यूज़ कर सकते हैं और हेडेक में यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ तक हम ये देख चुके हैं इसे हम कैसे कैसे यूज़ कर रहे हैं, कौन कौन से इसमें प्रोडक्ट आते हैं, कैसे कैसे हम दे सकते हैं, क्या इसके रसवीर विपाक हैं, और इन सब चीज़ों के बारे में हमने देख लिया है, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। ये हमारा जो होता है यहाँ पर आज हमारा टॉपिक ख़त्म होता है। Thank you for watching our channel. हमें फॉलो करें, सब्सक्राइब करें और मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो के लिए अगर आप चाहते हैं कि हम आपके किसी टॉपिक को आप समझ में ना आ रहा हो तो उसके बारे में हमको भेज सकते हैं, कमेंट में बताइए, हम उस टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाएंगे। Thank you very much.